सभी का स्वागत है इस cut-off वीडियो के अंदर जहां पर हम बात करेंगे यूजिस इनिट जो आपका re-examination हुआ है उसकी shift 1 की and shift 2 क्या जाएगी दोनों चीजों के बारे बात करेंगे करेंगे अभी आपका examination पूरा हो चुका है answer keys भी आ चुकी है I hope आप सभी ने answer keys चेक कर लियोगी कुछ एक question जो है सेपरेट वीडियो बना लिया था जो आपको देखना हो तो उसको आप देख सकते हैं अब मैं simply आपको बताता हूं कि 2023 में cutoff क्या रही थी 2023 आरते ही December में जो आपका examination हुआ था वहां पर cutoff क्या रही थी December के अंदर तो December के अंदर ये cutoff थी आप यह देख सकते हैं लेकिन ये clear picture नहीं दिखा रहा है ये clear picture क्यों नहीं दिखा रहा है क्योंकि इसके अंदर ये नहीं mention है कि 8 questions जो ते वो drop हुए उसके marks सब को मिल गए य अब की cutoff कहां पर जाएगी लास्ट ये लास्ट यसी कहां पर land करी cutoff जाकर आप general category के देख सकते है एक सो डो माईनेस आठ OVC 97-8 EWS 99-8 SC 92-8 ST 94-8 ऐसे ही net category यहाँ पर minus 8 कर लिजे, यहाँ भी minus 8 कर लिजे यहाँ भी minus 8 कर लिजे यहाँ भी minus 8 और यहाँ भी minus 8 तो यह आपकी cut off रही थी last time जहाँ पर 8 question drop होई थे इस साल की बात करता हूँ सबसे पहले तो normalization जो था shift 1 के विवर में मतलब differences थे, shift 1 comparatively बोल रहा हूँ मैं shift 2 के easy था, मैं यह नहीं बोल रहा हूँ बिल्कुल easy था, please comment section comment section के अदर comment करें यह मत बोलना कि shift 2 आप easy कैसे बोल रहा हूँ मैं यह बोल रहा हूँ shift 2 के comparison में shift 1 easy था ठीक है, तो अगर उस normalization, जो normalization automatically होके आएगा, जब आपका score card आएगा, जो कि percentile के अंदर आएगा इस बार आपको cut off भी direct नहीं परता चलेगी percentile के अंदर आपका result आएगा percentile क्या होता है कि shift 1, shift 2 compare करते है normalization भी, normalization कि कौन करता है, उसके बाद आपका result आता है जब वो result आएगा, तो मेरे साब से जो expected cut off होनी चाहिए, वो 95 question को par नहीं करेगी, अगर मैं normalization को भी consider करके चलता हूँ, shift 1 के students को लेके 94 par नहीं करेगी general category के लिए, EWS के लिए 90 par नहीं करेगी, OBC के लिए 90 par नहीं करेगी, SC 82 par नहीं करेगी, ST 82 par नहीं करेगी, same goes with PWD PWD जो candidates होते वो अलग-अलग category के लिएड के जाते हैं तो मैं PWD जनरल बता रहा हूँ यहाँ पे जनरल PWD जनरल को बता बता नहीं जाएगी यहाँ पे आप 85 net ले लिजे, 80 net 80 net, SC 70 and ST 70, तो यह हो गई आपके shift 1 को लेके shift 2 पे impact पड़ेगा, और वो impact कितने question तक का हो सकता है यह भी matter करता है, वो क्या impact पड़ेगा, मैं यह मान के चल रहा हूँ after checking both the papers shift 1 and shift 2 के after checking both the papers, मेरे साब से आप यहाँ पे 3-3 question का impact जरूर लगा लिजे, क्योंकि मैं अगेन बोल रहा हूँ, shift 1 easy नहीं था, नहीं shift 1 easy था shift 1 को अगर मैं shift 2 जे compare करूँ तो shift 1 के लेवाल थोड़ा सा slightly easy था ठीक है, shift 2 comparison में तो इसी वैसे 3 question का मैं impact लेके चल रहा हूँ तो अगर 95 cut off रहती है, shift 1 के लिए तो shift 2 के लिए आप 92 plan के चल रहे, यहां पे ऐसे minus 3, minus 3, minus 3 minus 3 आप इस भीसे लेके चल सकते सहों तो अगर वहाँ पे 95 जाता है तो उधर 92 जाएगा, अगर आप 90 जाता है, तो धर 87 जाएगा, उधर 90 जाता है, 87 जाएगा, यहां पे 79 यहां पे 79, ऐसे यहां पे minus 3 यानि कि 82, यानि कि 77, यानि कि 77, यानि कि 67, यानि कि 67, क्यूंकि नॉर्मलाज़ाशन होगा, ओके नॉर्मलाज़ाशन होके जो इंपाक्ट बढ़ेगा, उस हिसाब से इस तरी के साफ ही cutoff जाएगी, ओके, so that's it guys, यह expected cutoff है, जो revise की गई है, कि पहले मैंने minus 5 माना था, लेकिन paper देखके मुझे realize हुआ है कि इतना भी difference नहीं था, 3 का difference हो सकता है, 5 का difference नहीं होगा, तो मेरी तरफ से revised cutoff यह है, after checking both the papers, और उसके बाद student से बातचीत करके भी, student से cutoff का analysis भी जानके भी, ठीक है, तो यह मेरी तरफ से revise cutoff है, so that's it, अभी आपको cutoff ही बजा चल गया है, अभी आपको अपने result ही बजा चल गया है, तो अगर आप December 2024 के student हो तो अभी से operation करना शुरू कर देजिए, अभी आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, NTA जाधा समय नहीं लेगा, आपका result भी जल्दी आ जाएगा, और result आने के बाद, October के अंदर आपका expected notification है, जहाँ पे December 2024 का notification आ जाएगा, so अगर आप December 2024 के student हो, इस number पे call कीज़े सीधे, 08045888812, 08045888812, यहाँ पे call कीज़े, 0 लगाना मत बूलेगा, यहाँ पे paper 1, paper 2, test series, previous question, सारी जीज़ आपको मिल जाती है, जो आपकी preparation के लिए काफी important होता है, उसके साथ साथ booster course मिलता है, जो आपकी preparation को एंदर boost करने के लिए दे आता है, यह रहा हमारा telegram channel, इसको भी join कर लिजे, सारी information आपको paper 1, paper 2 की हाँ पे मिल जाएगी, ओके, so that's it from my side, अब मिलते हैं, next session के अंदर, जहाँ आप हम December 2014 की preparation करना शुरू कर देंगे, ओके, bye-bye guys.